गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 16 करेंगे। social science आपका सब्जेक्ट है और क्लास आपकी टेंथ है। तो बच्चा, पिछली वर्कशीट में हमने जाना था कि resources क्या होते हैं। कोई भी ऐसी वस्तु जो हमारी ज़रूरत को पूरा करती है, हमारी नीड को सेटिस्फाई करती है, वो क्या होती है, या कोई भी ऐसा पर्सन या हम खुद भी क्या है, एक रिसोर्स है, ठीक है। तो अब हमें resource planning तो करनी पड़ेगी, क्योंकि देखो कहीं किसी जगह पे अगर लोहा पाया जाता है तो किसी जगह पे सोना पाया जाता है, किसी जगह पे निकल पाया जाता है, किसी जगह पे चाय ज़्यादा पाई जाती है, किसी जगह पे रबड़ ज़्यादा पाई जाती है, कहीं काजू ज़्यादा उगते हैं तो कहीं जो है आपके, अ, सेब वगैरह उगते हैं। तो ये resources की ना हमें प्लानिंग करनी पड़ेगी कि भाई पूरे देश में ये चीज़ें पहुंच सकें। तो चैलेंज क्या होते हैं resources के? अब क्या होता है कि डिप्लीशन ऑफ resources, resources जो है बहुत तेज़ी से कम होते जा रहे हैं। और बात करते हैं accumulation of resources in few hands. तो resources ना कुछ ही लोगों के हाथों में हैं। और देखो क्या होता है ना कि अब जैसे resources हैं, एक पर्सन का, अब कुछ जो जैसे रिच लोग हैं, यहाँ पे मैं एसी का एग्जाम्पल दे देती हूँ। सब लोगों ने, जो रिच लोग हैं उनके सबके घर में एसी है, राइट। तो जो गरीब लोग हैं, मिडिल फैमिली से हैं, उनके घर में एसी नहीं है, ठीक है। चलो मिडिल फैमिली के पास भी एसी है, लेकिन एसी से बहुत ज़्यादा गर्मी उत्पन्न होती है। वो कहाँ गई? वो एनवायरनमेंट में गई। अब वो जो गर्मी एनवायरनमेंट में गई, एनवायरनमेंट में भी तो जो गरीबों ने भी तो फेस की ना वो। तो क्या होता है कि जो resources है ना कुछ ही लोगों के पास रहते हैं और जिससे कि प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सोसाइटी में हैव्स एंड have not में डिवाइड है कि जिसके पास है और जिसके पास नहीं है। इनडिस्क्रिमिनेट, और लोग ना बहुत ही मिसयूज भी करते हैं चीज़ों का। जैसे अगर आप लोग देखोगे जो पानी है, पानी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, लेकिन गांव में पानी काफ़ी ज़्यादा होता है तो लोग उतना ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको यूज नहीं करते हैं, ठीक है। और इसी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती जा रही हैं। ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है, एनवायरनमेंट में पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, लैंड की जो क्वालिटी है वो घटती जा रही है, वो उतनी उपजाऊ नहीं रह रही है जितनी पहले थी। What is sustainable development? अभी sustainable development क्या है बच्चा? देखो, अगर आप लोगों ने आपके घर में, अ, अपने दादा दादी या मम्मी पापा को कहते हुए सुना होगा कि भाई पहले के टाइम में ना इतनी ज़्यादा शुद्ध हवा थी, पहले का खाना तो बहुत अच्छा था, अभी तक हम तो चल रहे हैं। पहले के लोग ज़्यादा स्वस्थ भी रहते थे। क्यों? क्योंकि पहले की जो हवा थी वो शुद्ध थी, उतना ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ नहीं था। कृषि जो थी ना, कृषि में भी उतना ज़्यादा फर्टिलाइजर जो थे, क्योंकि हमारा जो खाना आता है वो कहाँ से आता है? सारा का सारा कृषि से आता है, खेती से आता है, वही खाना हम खाते हैं। तो वही सारी चीज़ जो आती है हमारे अंदर, तो वो और ज़्यादा इन्फेक्टेड हो गई है। और अगर हमने ये चीज़ नहीं रोकी, हमने फ्यूचर जनरेशन का हम ध्यान नहीं रखेंगे, तो और भी ज़्यादा क्वालिटी डिग्रेड हो जाएगी। अभी तो पानी बिक रहा है, स्वच्छ पानी बिक रहा है, लेकिन बाद में फिर हवा भी बिकने लगेगी अगर हम sustainable development, development नहीं करेंगे। Sustainable development का मतलब यही है कि भाई हमें जो आने वाली जनरेशन है उसको ध्यान में रखते हुए डेवलपमेंट करना है, ठीक है। सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट का क्या मतलब है? Means development should take place without damaging the environment and development in the present should not compromise with the need of future generation. Future generation की नीड्स के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। नीड फॉर रिसोर्स प्लानिंग, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक जगह पे अलग अलग जगह पे अलग अलग चीज़ें पाई जाती हैं। कहीं पे तो कोई चीज़ बहुत ज़्यादा अवेलेबल है और कहीं पे वही चीज़ बहुत कम अवेलेबल है। अगर देखा जाए तो जो उत्तर प्रदेश है, ठीक है, जो जहाँ से गंगा नदी बहती है, वहाँ पे कानी काफ़ी पानी अवेलेबल है और वहीं पे देखो राजस्थान में थार का मरुस्थल है जहाँ पे बिल्कुल ही पानी नहीं है, ठीक है। तो रिसोर्सेज को हमें क्या करना पड़ेगा, जहाँ पर है, जहाँ पे ज़्यादा है वहाँ से कम की तरफ लेकर जाना पड़ेगा, ठीक है। रिसोर्सेज प्लानिंग बहुत ही ज़रूरी है, ओके। और जो भी लाइक अगर देखा जाए तो लद्दाख में जो है कल्चरल हेरिटेज बहुत ज़्यादा है, लोग आज भी जो अपनी संस्कृति के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन वहाँ पे पानी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है। And this call for balanced, तो हमें बैलेंस्ड रिसोर्स प्लानिंग करनी पड़ेगी नेशनल लेवल पे, रीजनल लेवल पे और लोकल लेवल्स पर भी। इसके लिए हमें टेक्नोलॉजी होनी चाहिए हमारे पास और इंस्टीट्यूशनल चेंजेस भी आने चाहिए, यानी कि कोई इंस्टीट्यूट ही तो इसको लागू करेगा। इंस्टीट्यूट क्या हुआ यहाँ पे कि भाई जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऐसा बनाए कि भाई एक रिसोर्स प्लानिंग के लिए ही वाटर, जैसे वाटर रिसोर्स के लिए बॉडी है, नेशनल पॉलिसी है, ऐसी लेकर आए कि हाँ भाई ये रिसोर्स ऐसा है अभी भी, लेकिन उनका इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से नहीं हो पाता है। तो रिसोर्स प्लानिंग के स्टेप क्या होते हैं? पहले तो ये आइडेंटिफाई किया जाता है, आइडेंटिफाई किया जाता है और इन्वेंट्री बनाई जाती है कि, कि कहाँ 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 पर रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है। सर्वे किया जाता है, फिर उनकी मैपिंग की जाती है, कितनी क्वांटिटी में है, कितनी क्वालिटी उनकी अच्छी है। उसके बाद फिर नेक्स्ट प्रोसेस होता है कि भाई टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, स्किल अवेलेबल है, ज़्यादा पैसे तो नहीं लगेंगे, ये देखा जाता है। फिर मैच किया जाता है पूरे नेशनल डेवलपमेंट प्लान के अकॉर्डिंग कि इससे क्या-क्या फ़ायदा होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज। रिसोर्सेज का ना हमें इरेशनल यूज़ भी होता है, जैसे मैंने अभी वाटर का एग्जाम्पल दिया, तो बहुत सारे रिसोर्सेज ऐसे ही हैं कि कबाड़े में पड़े पड़े, जैसे बहुत सारा लोहा आपने देखा होगा, कई बार ऐसे ही जंग लग के वो बिल्कुल ही ख़राब हो जाता है, ठीक है। हालांकि अगर उसको प्रॉपर तरीके से रिसाइकल कर दिया जाए तो वो बहुत अच्छे से यूटिलाइज हो सकता है। तो हमें अच्छे से यूटिलाइज करना चाहिए। Gandhiji ने ठीक कहा है कि there is a enough for everyone's need, not for anybody greed. तो कहता है कि सबकी पृथ्वी पे इतना है कि सबकी ज़रूरतें पूरी हो सकती हैं, लेकिन किसी की लालच पूरा नहीं हो सकता। इसलिए वो कहते थे एक ही बंदे बहुत सारा प्रोडक्शन करे, बजाया कि बहुत सारे बंदे बहुत सारा प्रोडक्शन करें, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देख लीजिए। What do you mean by, एक सेकंड में देख लूँ, पूरा सब कुछ दिख रहा है आप लोगों को, देखा दिख नहीं रहा था यहाँ पे, okay. What do you mean by sustainable development, how is it beneficial in long run. अच्छा, इससे पहले एक और मैं आपको बात बता दूं, अभी हम लोग क्या कर चुके हैं, दो चैप्टर हमारे पूरे हो चुके हैं, पावर शेयरिंग का पूरा हो चुका है, फेडरलिज्म पूरा हो चुका है Unacademy पे, और आप लोगों का यहाँ पे भी हो चुका है, ठीक है। तो अभी ना आपका Agriculture चैप्टर पूरा हुआ था, तो Agriculture चैप्टर से मैं आपका क्विज लेने वाली हूँ 14 अगस्त को। पोल क्विज होगा आपका, और बहुत ही अच्छे से थोड़ा सा टॉपिक इनको हम फटाफट रिवाइज भी करेंगे। तो ये दोनों चैप्टर भी आपके टर्म वन में आने वाले हैं, ठीक है। तो टर्म वन का सिलेबस हम जल्दी से पूरा करेंगे एसएसटी का, फिर बाकी सब्जेक्ट्स को भी देखेंगे। तो बच्चा टर्म वन में ये जो है आपका आने वाले हैं दोनों ही चैप्टर। तो 14 अगस्त को मैं लाइव आ रही हूँ साढ़े सात बजे, तो आप लोगों को ये पक्का अटेंड करना है सेशन, ठीक है। इससे और भी ज़्यादा कंसेप्ट आपके पक्के हो जाएंगे और ट्रस्ट मी आप लोगों को टेंथ क्लास में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है एसएसटी के लिए तो, ठीक है ना। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है इसके लिए एनरोल करने के लिए। एनरोल करने में कई बच्चों को प्रॉब्लम आती है, तो जैसे ही लिंक पे क्लिक करेंगे, देखो दो लाइव है, एक चौदह का एक पंद्रह का, तो दोनों के लिए आपको अलग अलग एनरोल करना होगा, यानी कि सेम ही प्रोसेस। तो लॉगिन लॉगिन करेंगे, पहले तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा, लॉगिन एक ही बार करना पड़ेगा, फिर मोबाइल नंबर डाल दो या फिर ईमेल के साथ आप कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर आपका ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल देना, ठीक है। मेल पे आया ओटीपी या फिर फ़ोन पे ओटीपी आएगा। उसके बाद ये स्क्रीन आएगी, Notify Me कर देना। नोटिफाई Notify Me करने के बाद या उससे पहले आपसे कोड मांगा जाएगा, PURNIMA10 कोड आपको यूज़ करना है। पूर्णिमा और टेन में कोई स्पेस नहीं है और पूर्णिमा पूरा कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है। आप चाहो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। तो आप लोग ये अटेंड करने वाले हो, Unacademy पे ये होने वाला है। वहाँ पे पो आप कहोगे कि यूट्यूब पे क्यों नहीं करा रहे, क्योंकि देखो बच्चा वहाँ पे ना जो पोल का फीचर है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है, मज़ा आता है उसको करने में। आप लोग भी खुश रहते हो, मैं भी खुश रहती हूँ, और आप लोगों को दिखता है कि सबसे फास्ट किसने आंसर दिया। आप लोग बहुत अच्छे से सुनते भी हो पूरे लेक्चर को कि हमें लास्ट में फिर क्विज होगा, तो बहुत अच्छा है। आप लोग एक बार अटेंड करके देखो, जिन बच्चों ने नहीं अटेंड किया, जिन्होंने अटेंड किया है वो तो अटेंड करेंगे ही, ठीक है। तो चलो अभी क्वेश्चंस कर लेते हैं next. What do you mean by sustainable development? How is it beneficial in the long run? Sustainable economic development का मतलब है you should take place without damaging the environment and development in the present should not compromise with the need of future generation. इससे छोटे आंसर अगर आपको कोई लिखवा रहा है तो इट मीन्स वो आंसर पूरे नहीं है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन में दो आंसर दो क्वेश्चन है एंड प्लस ये आपकी टेंथ क्लास के क्वेश्चन है, तो आपको पूरे पूरे लिखने पड़ेंगे अगर आप अच्छे मार्क्स चाहते हैं तो। तो दूसरा क्वेश्चन है कि ये बेनिफिशियल कैसे होगा लॉन्ग रन के लिए। It is beneficial in a long run because this way we can save resources for future generation. इस तरीके से हम फ्यूचर जनरेशन के लिए क्या कर सकते हैं, resources को सेव कर सकते हैं। Some regions are very rich in resources yet they are underdeveloped. मैंने कहा कि देखो झारखंड एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर इतने ज़्यादा खनिज पाए जाते हैं लेकिन फिर भी वो underdeveloped है, क्योंकि वहाँ पे ना आज़ादी से पहले के टाइम से ही ना बस resources निकालने का, खनिजों को निकालने के लिए प्रयास किए गए, वहाँ के लोगों को डेवलप करने के लिए प्रयास नहीं किए गए, वहाँ के लोगों से मजदूरी ज़्यादा कराई जाती है। The region has a history of history of exploitation of its mineral wealth without giving due regard to harmful impact, कि वहाँ की जनता पे क्या इम्पैक्ट आएगा। लोकल बींग्स बेचारे पुअर हैं, वल्नरेबल हैं, तो उनकी हाई डिसीजन मेकिंग में कोई सुनता नहीं है, सरकार तक बात नहीं पहुंच पाती है।
वहाँ का जो एरिया है वो भी काफ़ी काफ़ी पहाड़ी सा है और डिफ़िकल्ट है, तो इसलिए भी वहाँ पे ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाता है। अब देखो रिसोर्स प्लानिंग हेल्प कर सकती है इसको प्रॉब्लम को कि भाई हम वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करें, वहाँ पे टूरिज्म के लिए कुछ बनाएं। जैसे अगर अब गुजरात का स्टैचू ऑफ यूनिटी देखा जाए तो लोग उसको देखने के लिए बहुत जाते हैं, तो लोग वहाँ जाएंगे तो वहाँ के लोकल लोग घुमाने फिराने के लिए पैसा मिलेगा, हम वहाँ जा रहे हैं तो उस स्टेट को पैसा मिलेगा, ठीक है। वहाँ पे हम बस में ट्रैवल करके जा रहे हैं तो वहाँ की बसों को पैसा मिलेगा, तो रोजगार मिलेगा ना उस स्टेट को, तो वहाँ का डेवलपमेंट होगा। Promoting local specialization and resources. Okay, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। There is enough for everyone's need and not for anybody greed. तो बच्चा यहाँ पे क्या है, Gandhiji कह रहे हैं कि अर्थ में इनफ है सबके लिए, but if a man start using this for his greed और प्रॉफिट, अपने प्रॉफिट के लिए यूज करना पड़ेगा तो वो किसी को सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा। He was against mass production, यानी कि एक बंदा बहुत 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 ज़्यादा प्रोडक्शन करे बजाय कि बहुत सारे बंदे बहुत सा प्रोडक्शन करें, ठीक है, सब लोग प्रोड्यूस करें। सम टाइम अब उन्होंने एक और एक क्वेश्चन इसमें पूछा है कि आपको रियल लाइफ का एग्जाम्पल देना है और इसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो रियल लाइफ एग्जाम्पल में क्या होगा, कुछ लोग जो होते हैं होर्डिंग कर लेते हैं, सामान को ना इकट्ठा करके रख लेते हैं, अपना छिपा के रख लेते हैं कि जब दाम बढ़ेंगे ना हम जब बेचेंगे, ठीक है। They think they will sell it after the price increase, जब प्राइस इंक्रीज होगा तब बेचेंगे, दुकानदार भी ऐसा काम करते हैं, तो उससे और ज़्यादा रेट बढ़ जाते हैं और जो गरीब लोग हैं वो सामान नहीं खरीद पाते हैं या फिर उनको हाई दामों पे खरीदना पड़ता है। तो बच्चा ये थी आपकी आज की वर्कशीट, आई होप सो अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि सभी बच्चे ये वाला सेशन जो है अटेंड करने वाले हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कैसे सब्सक्राइब करना है ये मैंने आपको बता दिया है। टेलीग्राम चैनल को चाहो तो आप लोग फॉलो कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मैं सभी इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल से पहले दे देती हूँ, ठीक है बच्चा, क्योंकि वहाँ पे स्पेसिफिक मेरे सब्सक्राइबर्स जो आप लोग हो, जो मेरी फैमिली हो, ठीक है, उन्हीं के लिए स्पेशली इन्फॉर्मेशन भेजी जाती है। तो टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने ला। Thank you, have a nice day, may God bless you.